ऑनलाइन पढ़ाई के दौरान व्हाट्सएप पर आई वीडियो देख टीचर्स ने छोड़ा ग्रुप। मुजफ्फरनगर यूपी कोरोना संक्रमण की वजह से शिक्षा विभाग ने प्राथमिक और उच्च प्राथमिक स्कूल के तलबा को पढ़ाई के लिए WhatsApp Group में जोड़ा गया था। ऑनलाइन चल रही पढ़ाई के दौरान टीचर्स के सामने नई नई परेशानियां आ रही हैं। शिक्षा विभाग के WhatsApp Group पर एक स्टूडेंट ने पढ़ाई के दौरान मोबाइल से अश्लील वीडियो अपलोड कर डाली। वीडियो को देख कई टीचर्स ग्रुप से लेफ्ट हो गए। शिक्षा अधिकारी ने स्टूडेंट के खिलाफ पुलिस में शिकायत की, लेकिन स्टूडेंट के पेरेंट्स को जब ये बात पता चल गई तो उन्होंने बच्चे की गलती स्वीकार करते हुए शिक्षा विभाग और पुलिस अधिकारियों से माफ़ी मांग ली है। पुलिस अधिकारियों ने इस मामले की बारीकी को समझते हुए स्टूडेंट को चेतावनी देकर भेज दिया। आपको बता दें कि लॉकडाउन की वजह से सभी स्कूल बंद हैं। यही वजह है कि स्कूल का सारा शेड्यूल ऑनलाइन चल रहा है, जिसमें बच्चे पेरेंट्स के फ़ोन से ऑनलाइन क्लास अटेंड कर रहे हैं, या फिर कई ऐसे स्टूडेंट हैं जो अपना होमवर्क व्हाट्सएप के ज़रिए हासिल कर रहे हैं। सारी पढ़ाई मोबाइल से ही ऑनलाइन हो रही है, इसलिए सारे पेरेंट्स को अपने बच्चों का ख़ास ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है ताकि ऐसे वाक़यात दोबारा ना हों। और बेहतर यही होगा कि जब तक बच्चे मोबाइल से पढ़ाई करते हैं उस वक्त तक पेरेंट्स उनके साथ रहें, ताकि बच्चे ऐसी कोई गलत हरकत ना कर सकें, क्योंकि अक्सर इंटरनेट पर कई ऐसे अश्लील वीडियो फ़ोटोज़ आते रहते हैं, जिस वजह से हो सकता है कि बच्चे इस अश्लीलता में फंस जाएं और गलत काम कर बैठें। साथ ही साथ वालिदैन की भी जिम्मेदारी है कि वो अपने मोबाइल में ऐसे कोई गलत और अश्लील फ़ोटो या वीडियो ना रखें जिससे बच्चे पढ़ाई के दौरान देख लें। और पेरेंट्स को भी ऐसे गलत और अश्लीलता से भरे गंदे वीडियोज़, फ़ोटोज़ अपने मोबाइल से देखने से बचें, क्योंकि इसका मजहबी और समाजी दोनों एतबार से बड़ा नुकसान है। इसलिए अल्लाह ने कुरान में सूरह इसरा सूरा नंबर सत्रह आयत नंबर बत्तीस में कहता है कि ख़बरदार ज़िना के करीब भी ना जाओ, वो बड़ी बेहयाई और बहुत बुरी राह है। इसलिए हमें ज़रूरी है कि ऐसे मोबाइल से गलत इस्तेमाल से बचें, वरना कहीं ऐसा ना हो कि इसी मोबाइल के गलत इस्तेमाल हमें कहीं ऐसे बुरे कामों में या बलात्कार जैसे अपराध में ना फंसा दें।
ऐसे ही और वीडियोस बनाने में हमारी मदद करें।